नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online board में। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो उत्तर प्रदेश लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं और इस एग्जाम को पहले ही अटेम्प्ट में क्वालिफाई करना चाहते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ step by step full strategy share करने वाला हूं कि आपको अपनी प्रिपरेशन कैसे मैनेज करनी है, क्या-क्या आपको पढ़ना है, किन बुक से आपको पढ़ना है, क्या आपको अपना टाइम टेबल रखना है, पूरा डिटेल में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ध्यान से और आखिरी तक जरूर देखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि आप कोई इंपॉर्टेंट स्टेप मिस कर दो स्ट्रेटजी का। दोस्तों, सबसे पहले तो ज़रूरी है लेखपाल के सिलेबस और एग्ज़ाम के पैटर्न को अच्छे से एनालिसिस कर लेना कि ये सिलेबस है, ये मेरा लेवल है, मुझे क्या-क्या प्रिपेयर करना है और आपको कौन-कौन से टॉपिक वीक हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने ये सभी टॉपिक्स इंप्रूव करने हैं, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि आप एग्ज़ाम में डिस्क्वालीफाई क्यों होते हो, क्योंकि आप एग्जाम में वो सभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हो जो टॉपिक आपके वीक हैं या फिर आपने जो टॉपिक्स नहीं पढ़े हैं। तो सबसे पहले इन टॉपिक्स पर ध्यान दीजिएगा। दोस्तों, सबसे ज़रूरी जो बातें होती हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए वो ये होती है कि जानना किस वजह से पिछली बार स्टूडेंट्स उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाए थे। देखो, जब आप कोई एग्ज़ाम देने जाते हो तो एग्ज़ाम देने के बाद आपके मन में ये बातें आएंगी कि मैं इन इन वजह से इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाया था, तो वो वजह आप अपने आप को भी गिनाओगे और दूसरों को भी गिनाओगे। तो ये वजह अगर आपको पहले ही पता चल जाए और उन्हें आप सही कर लो तो कहीं ना कहीं आप इस एग्ज़ाम को डेफिनेटली क्वालिफाई कर लोगे। दोस्तों, अगर बात करें लेखपाल के एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में तो यहाँ पर हिंदी आपकी 25 क्वेश्चन आने वाले हैं 25 मार्क्स के, मैथमेटिक्स आपकी 25 क्वेश्चन आने वाले हैं 25 मार्क्स के, सामान्य ज्ञान से भी 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के, विलेज सोसाइटी ग्राम समाज एवं विकास से 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के आने वाले हैं। यहाँ पर आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। रिटन एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। परीक्षा की समय आपकी 90 मिनट रहने वाली है। 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन करने हैं। दोस्तों दोस्तों हिंदी लेखपाल परीक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, इसलिए हिंदी के सभी विषयों यानी कि लिटरेचर और ग्रामर पर विशेष ध्यान दें। जनरल अवेयरनेस के सेक्शन में यूपी के इतिहास, भूगोल और करंट अफेयर से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपका फोकस यूपी की नॉलेज पर रहे। दोस्तों, अगर आपको उत्तर प्रदेश जीके के हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो उसे वहां से ले सकते हैं। दोस्तों, ग्रामीण जागरूकता में आने वाले जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनमें सबसे इम्पोर्टेंट है भारत सरकार की विभिन्न योजनाओं के बारे में जानना।
जैसे ग्राम विकास के लिए केंद्र सरकार की योजनाएं, आदर्श ग्राम योजना, अन्नपूर्णा योजना, mid day meal, Indira Awas Yojana, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। और इसी प्रकार राज्य सरकार की योजनाओं को भी हमें याद करना है, जैसे शुद्ध पेयजल योजना, पेंशन योजना। साथ ही साथ कृषि से संबंधित जितनी भी जानकारी है उसको आप इकट्ठा कीजिए, जैसे क्रॉप प्रोडक्शन, क्रॉप मैनेजमेंट, कौन सी फसल में कौन सा रोग हो लगता है, फर्टिलाइजर्स, कीटनाशक, इनके केमिकल कंपोजिशन के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स से आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। मैथमेटिक्स से बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपको अच्छे मार्क्स दिलवा सकते हैं। सबसे पहले तो आपको मेंसुरेशन कवर करना है, मेंसुरेशन और basic arithmetic, simple interest, percentage, profit loss, time and distance, alligation, these are some important topics which you have to cover. अगर दोस्तों बात करें कि आपको पेपर कैसे सॉल्व करना है, तो सबसे पहले आपको हिंदी को अटैम्प्ट करना है। हिंदी कम टाइम में अच्छा स्कोर देता है और जल्दी ही आप इसको अटैम्प्ट भी कर लेते हैं। इसके बाद आप ग्रामीण जागरूकता को टाइम दीजिए, सबसे लास्ट में आप टाइम दीजिए मैथ्स को। याद रहे दोस्तों, परीक्षा का स्तर भले ही इंटरमीडिएट हो, लेकिन ग्रेजुएट लेवल के भी काफ़ी ज़्यादा उम्मीदवार इस एग्ज़ाम को भरेंगे, जिससे ज़्यादा कट ऑफ जा सकती है और आपको अच्छी प्रिपरेशन करनी होगी अगर इस एग्ज़ाम में आपको सिलेक्शन चाहिए तो। दोस्तों एग्ज़ाम से पहले मिनिमम तीन बार रिवीजन जरूर करें, previous year question paper solve करें, जिससे क्वेश्चन का आइडिया होगा, साथ ही आपको आपका लेवल पता चलेगा। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, टेस्ट सीरीज से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। टेस्ट सीरीज से आप टाइम टाइम मैनेजमेंट सीख जाएंगे, जिससे फाइनल एग्जाम में with in time paper solve कर पाएंगे। एग्ज़ाम हॉल में शुरुआत हमेशा ऐसे सेक्शन से करें जिससे आपके ज़्यादा से ज़्यादा अंक हासिल कर सकते हो। दोस्तों आपको अपनी एक्यूरेसी इंप्रूव करनी होगी ताकि आप 90 मिनट में 100 क्वेश्चन लगा सको। इसके लिए जितना हो सके उतने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लगाओ, मॉक टेस्ट लगाओ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाओ। जो भी क्वेश्चंस आपके गलत हुए हैं, जिस टॉपिक से रिलेटेड वो क्वेश्चन था, उस टॉपिक को फिर से पढ़िए, थ्योरेटिकल पढ़िए, वीडियोस देखिए, गूगल करिए, लेकिन कुछ भी करके उस टॉपिक को इम्प्रूव कीजिए। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि लेखपाल के लिए कौन सी बुक सबसे बेस्ट रहने वाली है, तो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है। डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप चाहे तो इसे वहां से देख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वे भी इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग तैयारी कर सके। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।